नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिखाथोरिया देश में इस वक्त मौसम की अलग-अलग रूप देखने को मिल रहे हैं एक तरफ नई दिल्ली और NCR की लोगों को बारिश का इंतजार है तो वहीं देश के कई हिसों में आसमान से आफत परस रही है जमू कश्मीर में भी बारिश ने पिछले 32 साल का रेकॉर्ड तोड़ दिया है 32 साल बाद शहर में बारिश का रौदर रूप देखने को मिला जमू कश्मीर की गांदर बल जिले में बादर फटने से भारी तबाही मची है यहां कई घरों को नुकसान पहुँचा है चारों तरफ मलबा फैल गया है बादर फटने के कारण नदिया उफान पर है और बारिश का कहर अभी भी चारी है बादल फटने के कारण यहां कई घरों को नुकसान पहुंचा है जबकि कुछ गाव के लोगों को अपने अपने घरों को छोड़ कर बाहर आना पड़ा गांदरबल में बादल फटने से राजमार्ग शतिक रस्त हो गया आवासी संपत्यों को नुकसान पहुंचा और शेत्र में अचानक बाड़ा गई आपको बता दें गांदरबल में लार के बादलार इलाके में घटना सर पर बड़ी शतिकी सूच ना मिली है इसके लगां इमाचर प्रदेश में भी बारिश आफद बन कर बरस रही है यहां धरमशाला में बारिश के बाद अचानक बादल फटने से भ्यंकर बाड़ा गई इससे कई जगा मकान बह गए, कई जगा अचानक आई बार में गाड़ियां भी बहती नजर आए दरमशाला में रविवार देराच से भारी बारिश हो रही है यहां भाद सुनाग में पार्किंग भी तालाब में तब्दील हो गई पार्किंग में खड़ी गाड़ियां पानी में बहती नजर आए जबकि रक्कड इलाके में सड़क नाली में तब्दीन नज़र आए इसके लावा कांगडा की मटॉर इलाके में भी बाड और भारी बारिश का कहर बर्पा है इस खबर में फिला लितना ही तमाम अबडेट्स के लिए आप बनी रहें वन इंडिया हिंदी के साथ